हेलो एवरिवन वेलकम टो माई यूटूब चैनल गाइस आज हम यूपीटेट के सिरीज में सर्वनाम पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले देखते हैं सर्वनाम कहते किसको हैं तो संग्या के अस्थान पर प्रियुक्त होने वाले सब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं पहला जो हमारा सर्वनाम है पुरुसवाचक सर्वनाम तो पुरुसवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं जैसे उत्तम पुरुस, मध्यम पुरुस और अन्य पुरुस तो उत्तम पुरुस में आ जाएगा मैं, हम, हमने, मेरा, हमारा, मुझे, मुझको मध्यम पुरुस में आ जाएगा तू, तुम, तुमने, तुझे, तुने, तुमे, तुमको, तुझसे, आपने, आपको और अन्य पुरुस में आ जाएगा वह, यह, वे, यह, इन, उन, उनको, उनसे, इन हे, उन हे, इस से, उसको अगला जो है निश्चे वाचक सर्वनाम तो निकट या दूर वस्तू को जो संकेत करता है उसे निश्चे वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे कि यह मेरी पुस्तक है तो यह इसमें जो है निश्चे वाचक सर्वनाम है वह उनकी मेज है तो वह यहाँ पे निश्चेवाचक सर्वनाम हो जाएगा यह मेरे हथियार है यह जो है निश्चेवाचक सर्वनाम है वे तुम्हारे आदमी है वे यहाँ पे निश्चेवाचक सर्वनाम है यानी इसमें निकट या दूर वस्तु का बोध हो रहा है हमको अगला जो है अनिश्चे वाचक सर्वनाम जिससे निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता है जैसे इसमें आजाएगा कोई या कुछ आएगा जैसे कोई आ गया तो क्या करोगे तो ये कोई जो है अनिस्चे वाचक सर्वनाम है एक और एक जामपल है उसने कुछ नहीं लिया तो कुछ जो है यहाँ पे अनिस्चे वाचक सर्वनाम है अगला जो है संबंध वाचक सर्वनाम तो जिस सर्वनाम से किसी दूसरे सर्वनाम का संबंध इस्थापित किया जाए उसे संबंध वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे कि सो जो जो सो जो है ये संबंध वाचक सर्वनाम एक्जामपल देखते हैं कि जो आया है सो जाएगा तो जो और सो जो है संबंधवाचक सरवनाम है अगला जो है प्रस्नवाचक सरवनाम तो जिसमें प्रस्नवाचक सब्द हो तो उसे हम प्रस्नवाचक सरवनाम कहते हैं जैसे कि कौन आया था तो कौन प्रस्नवाचक सरवनाम है वह क्या कर रहा था तो क्या प्रस्नवाचक सर्वनाम है दूध में क्या गिर पड़ा तो क्या यहां पे प्रस्नवाचक सर्वनाम है अगला है निजवाचक सर्वनाम तो निजवाचक सर्वनाम है आप यह स्वयम या आप अपने के लिए प्रियुक्त सर्वनाम है जैसे यह कार्य मैं आप ही कर लूँगा तो आप जो है निजवाचक सर्वनाम है तो गाइस इस तरीके से जो है वीडियो हमारा समाप्त हुआ वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें लाइक करें तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ थैंक्स फार वाचिंग इस वीडियो